स्टूडेंट्स, event handler क्या होता है ये आपका event handler? जब हम किसी भी माउस या फिर कीबोर्ड से जो भी एक्शन को हम परफॉर्म करते हैं तो उसी एक्शन को आप क्या कहोगे? उसी एक्शन को आप event handler कहोगे, ठीक है। तो समझ में आया आपको कि event handler किसे कहा जाता है? सो एक बार और सुनिए कि event handler किसे कहा जाता है। जब आप माउस या फिर कीबोर्ड से कोई भी एक्शन को परफॉर्म करते हो तो उसी एक्शन को माउस का event handler कहा जाता है या फिर कीबोर्ड का event handler कहा जाता है, ठीक है। अब आप जरा ये समझिए event handler को कितने तरीके से इम्प्लीमेंट किया जाता है आपके HTML में, ठीक है। तो यहाँ पे थ्री मेथड्स हैं आपके पास। पहला मेथड है आपके पास एट्रीब्यूट, ठीक है। मीन्स आप क्या करते हो, अपने इस event handler को एट्रीब्यूट के माध्यम से अपने HTML में इंटीग्रेट करते हो, ठीक है। आप जैसे क्या करते हो, ऑन क्लिक एट्रीब्यूट लगा लेते हो आप ओपनिंग टैग में और वहाँ पे आप इवेंट का नाम लिख देते हो, ठीक है, और फंक्शन का नाम जिसको कॉल करवाना होता है। तो पहला मेथड तो आप एट्रीब्यूट के जरिए आप कर सकते हो, ठीक है। दूसरा कैसे आप यूज़ करोगे event handler को, वो समझिए। क्या लिखा है यहाँ दूसरा point, using DOM object property के माध्यम से भी आप event handler का यूज़ कर सकते हो, ठीक है। अब जो है यहाँ पे जो डॉम है, डॉम क्या है, चलिए जरा इसे हम डीपली कंटेंट करते हैं, ठीक है। तो जो यहाँ पे देखो, डॉम का मतलब होता है डॉक्यूमेंट ऑब्जेक्ट मॉडल, मतलब डॉक्यूमेंट का एक ऑब्जेक्टिव मॉडल, ठीक है। इसको और अच्छे से समझिए, यहाँ पे क्या लिखा है देखिए, जब आपका ब्राउज़र किसी भी वेब पेज को अपनी विंडो में लोड करवाता है, ठीक है, तो क्या हो रहा है यहाँ पे, जब आपका जो ब्राउज़र है, जैसे कि ये क्या है, एक ब्राउज़र है, और इस ब्राउज़र में जब आप अपने वेब पेज को लोड करवाते हो तो वेब पेज में क्या होता है, आपकी ये कोडिंग्स लिखी होती है, ठीक है। तो इस कोडिंग को प्रीव्यू करवाने के लिए ब्राउज़र क्या करता है, अपने विंडो के अंदर एक स्ट्रक्चर को क्रिएट करता है, ठीक है। तो उसी स्ट्रक्चर को क्या कहा जाता है, डॉक्यूमेंट ऑब्जेक्ट मॉडल कहा जाता है, ठीक है। एक बार फिर से समझिए, डॉक्यूमेंट ऑब्जेक्ट मॉडल किसे कहते हैं। जब देखिए, जब आपका ब्राउज़र किसी भी वेब पेज को लोड करवाता है, ठीक है, और वेब पेज को लोड करवाते वक्त जो आपका कंटेंट यहाँ कोडिंग लिखी होती है, इसको प्रीव्यू करवाने के लिए ब्राउज़र क्या करता है, अपने विंडो में एक स्ट्रक्चर को क्रिएट करता है, जिस स्ट्रक्चर को हम क्या कहते हैं, डॉक्यूमेंट ऑब्जेक्ट मॉडल कहते हैं, ठीक है। अब वो स्ट्रक्चर कैसे क्रिएट करता होगा, जरा उसको समझिए डायग्राम के थ्रू, ठीक है। जैसे कि देखो, ये सबसे पहले क्या होता है, ब्राउज़र है ब्राउज़र, ठीक है।
और इस ब्राउज़र के अंदर क्या होता है, सबसे पहले एक विंडो होती है, ठीक है, विंडो, ठीक है। फिर उस विंडो के अंदर आपका डॉक्यूमेंट क्रिएट होता है, ठीक है। अब डॉक्यूमेंट किसे कहते हैं वो समझिए ज़रा। जो आपने यहाँ पे कोड किया होता है अपने वेब पेज में, इसी पूरे कोड को आप क्या बोलोगे, डॉक्यूमेंट बोलोगे, ठीक है। तो सबसे पहले क्या आता है, सबसे पहले ब्राउज़र की विंडो आती है, देन उसके विंडो के अंदर आपका डॉक्यूमेंट इस तरह से लिखा होता है, ठीक है, डॉक्यूमेंट आता है। और फिर इस डॉक्यूमेंट के अंदर आपका HTML का जो कोड आप डालते हो वो आता है, ठीक है। फिर HTML के अंदर दो पार्ट्स होते हैं, एक हेड के एक बॉडी के, ठीक है। जैसे कि देखो ये HTML यहाँ ओपन यहाँ क्लोज, फिर HTML देखो हेड आपका यहाँ को ओपन हो रखा है, ठीक है, फिर उसके बाद बॉडी ओपन है, और जो भी कोड हो रहा है कहाँ हो रहा है, बॉडी के अंदर ही हो रहा है। तो HTML में दो टैग बन जाते हैं, मीन्स दो स्ट्रक्चर बन जाते हैं, एक हेड और एक बॉडी, जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं, ठीक है। अब हेड में देखो क्या है, टाइटल, तो यहाँ हेड के अंदर क्या बनेगा, टाइटल का स्ट्रक्चर बनेगा, ठीक है। अब जरा यहाँ आ जाओ बॉडी, ठीक है, जैसे यहाँ पे देखो आप बॉडी है, बॉडी में क्या बना है, डिव, और डिव में एच वन। तो इसी तरह देखो यहाँ पे स्ट्रक्चर भी क्रिएट होगा, बॉडी बनेगा, फिर बॉडी के अंदर डिव बनेगा और डिव के अंदर एच वन बनेगा। तो आप समझ गए कि किस तरह से डॉक्यूमेंट ऑब्जेक्ट मॉडल आपके ब्राउज़र के वेब पेज के थ्रू कैसे तरी-, किस तरह से स्ट्रक्चर क्रिएट होता है, ठीक है। तो यहाँ पे देख लीजिए जो आपकी विंडो है उस विंडो के अंदर आपके वेब पेज को प्रीव्यू करवाने के लिए इस तरीके का जो स्ट्रक्चर होता है वो आपके ब्राउज़र के विंडो के अंदर बनाया जाता है, और इसी स्ट्रक्चर को हम क्या कहते हैं, डॉक्यूमेंट ऑब्जेक्ट मॉडल, ठीक है। अब समझते हैं कि जो डॉक्यूमेंट ऑब्जेक्ट मॉडल है इसमें जो ऑब्जेक्ट है इसका क्या मतलब है, ठीक है। डॉक्यूमेंट का तो मतलब आप समझ गए, डॉक्यूमेंट का मतलब क्या है आपका, ये होल डॉक्यूमेंट, ठीक है। ऑब्जेक्ट क्या है उसे समझिए। जो आप यहाँ पे देख रहे हो ना, head, title, body, div, H one, तो इसी को ब्राउज़र के शब्दों में आप क्या बोलोगे, ऑब्जेक्ट बोलोगे, ठीक है। क्या बोलोगे, ऑब्जेक्ट, ठीक है। जैसा कि देखो यहाँ पे लिखा है व्हाट इज ऑब्जेक्ट, तो देखो यहाँ लिखा है in the respected of DOM means document object model के रिस्पेक्ट में जो HTML के एलिमेंट्स होते हैं उनको ही ऑब्जेक्ट माना जाता है, और जो एलिमेंट होते हैं उनको भी हम ऑब्जेक्ट मानते हैं, ठीक है। तो आपने क्या समझा, यहाँ पे आपने ये समझा जो भी HTML के एलिमेंट हैं वो ब्राउज़र के शब्दों में क्या कहे जाते हैं, ऑब्जेक्ट कहे जाते हैं, ठीक है। सो स्टूडेंट्स अब जो है समझते हैं व्हाट आर प्रॉपर्टीज़ और मेथड्स। प्रॉपर्टीज़ और मेथड्स किसे कहते हैं या फिर इसे क्या कहते हैं, ठीक है।
सो, जो भी आप प्रॉपर्टीज़ और मेथड यूज़ करते हो, ठीक है, जैसे कि जो भी आप प्री डिफाइंड फंक्शन को यूज़ करते हो किसे कंट्रोल करने के लिए, इन HTML के एलिमेंट्स को कंट्रोल करने के लिए, उसी को आप क्या बोलते हो, प्रॉपर्टीज़ और मेथड्स बोलते हो, ठीक है। जैसे कि मैं आपको इसका प्रैक्टिकल लाइव एग्जांपल अभी दूंगा, ज़रा पहले आप इसे सही से समझ लीजिए और जहाँ ये देखो जो डेफिनेशन लिखी है इसको आप जरा ध्यान से पढ़िए, आपको सही से समझ में आ जाएगा कि प्रॉपर्टीज़ क्या है और मेथड्स क्या है, ठीक है। तो जैसे कि यहाँ पर क्या लिखा है, collection of pre defined function, means जितनी भी सारी प्री डिफाइंड फंक्शंस होते हैं और इससे हम क्या कंट्रोल करते हैं, which control the H T M L element, ठीक है। मतलब अगर हम किसी प्री डिफाइंड फंक्शन के माध्यम से किसी HTML एलिमेंट को कंट्रोल करने का काम करते हैं तो उसी को आप क्या बोलते हो, प्रॉपर्टीज़ और मेथड्स बोलते हो। जैसे कि मैं आपको एक लाइव एग्जांपल देता हूँ, ज़रा उसको समझने की कोशिश करिएगा। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे कौन सा प्री डिफाइंड फंक्शन मैंने लिखा है, गेट एलिमेंट बाय आईडी, ठीक है। अब ये गेट एलिमेंट बाय आईडी क्या करता है, ये आपको पता है कि ये इससे हम क्या करते हैं, आईडी को सेलेक्ट करने का काम करते हैं, ठीक है। तो मैं आपको बता दूं, यहाँ पे इस HTML के अंदर हेड के अंदर जो भी एट्रीब्यूट होते हैं या फिर किसी भी टैग के अंदर जो भी एट्रीब्यूट हो या फिर कुछ भी हो, जैसे कि यहाँ पे आईडी हो या क्लास हो, तो वो सब क्या बोले जाएंगे, आपके ऑब्जेक्ट बोले जाएंगे और वो डॉम का ही एक हिस्सा होंगे, मीन्स डॉक्यूमेंट ऑब्जेक्ट मॉडल का ही एक हिस्सा होंगे वो भी, ठीक है। तो यहाँ पे देखो इस कोड में आप क्या कर रहे हो, गेट एलिमेंट बाय आईडी के प्री डिफाइंड फंक्शन के माध्यम से आप किसको सेलेक्ट करने का काम कर रहे हो, आईडी को सेलेक्ट करने का काम कर रहे हो। तो जब आपने आईडी को सेलेक्ट किया तो आपने किसको सेलेक्ट किया, डॉम को सेलेक्ट किया, ठीक है। तो इसी वजह से हम यहाँ पे गेट एलिमेंट से पहले किसे राइट करते हैं, डॉक्यूमेंट कीवर्ड का यूज़ करते हैं, ठीक है। जिससे कि ये भी साबित हो जाता है कि जो गेट एलिमेंट बाय आईडी है, ये आईडी कहाँ से उठा रही है, डॉक्यूमेंट ऑब्जेक्ट से, मीन्स डॉम से उठा रही है, ठीक है। तो यहाँ पे आपने क्या समझा, जो प्रॉपर्टीज़ और मेथड्स हैं वो क्या है, जो हम प्री डिफाइंड फंक्शंस यूज़ करते हैं उन्हीं को प्रॉपर्टीज़ और मेथड्स कहा जाता है, ठीक है। अब ऐसा करिए, आप यहाँ सबसे ऊपर आ जाइए। अभी हम क्या पढ़ रहे थे, event handlers के बारे में पढ़ रहे थे। तो अभी तो आपने ये समझ लिया कि डॉम क्या होता है और ये किस तरह से वर्क करता है, ठीक है। सो यहाँ पे हमने सेकंड पॉइंट में क्या लिखा है, यूजिंग डॉम ऑब्जेक्ट प्रॉपर्टी। तो यहाँ पे सेकंड पॉइंट क्या कह रहा है कि जो event handlers हैं हम इनका यूज़ डॉम ऑब्जेक्ट प्रॉपर्टी के माध्यम से भी कर सकते हैं। ये आपको ऑलरेडी पता है कि डॉम ऑब्जेक्ट प्रॉपर्टी के कैसे यूज़ करने हैं, लेकिन फिर भी मैं आपको एक बार बता देता हूँ जिससे कि आपको पूरा ये रिकॉल हो जाएगा।
सो स्टूडेंट्स यहाँ पे देखिए, यहाँ पे मैंने एक index.html का पेज बनाया है और इसके अंदर मैंने एक बटन को बनाया है, ठीक है। बटन के अंदर मैंने एक आईडी असाइन करी है जिसमें वैल्यू दी है btn, ठीक है। अब देखो मैं क्या करता हूँ, इसे JavaScript में सेलेक्ट करता हूँ। किसके माध्यम से सेलेक्ट कर रहा हूँ? डॉम ऑब्जेक्ट माध्यम से। देखो मैंने इसे सेलेक्ट कर लिया है यहाँ पे btn, ठीक है, document dot get element by ID, ठीक है। अब आप इसमें क्या करते थे, इवेंट आप कैसे लगाओगे डॉम के माध्यम से, जब वो देखो आप यहाँ पे सबसे पहले तो जो आपने स्टेटमेंट राइट करी है इसे आप किसी भी वेरिएबल में स्टोर कर लोगे, ठीक है। तो मैं यहाँ पे बटन नाम के वेरिएबल के अंदर इस स्टेटमेंट या फिर इस इंस्ट्रक्शन को स्टोर कर लेता हूँ, ठीक है। देन उसके बाद आप इसी बटन के अंदर आप अपना इवेंट लगा सकते हो, event handler, ठीक है, जैसे onclick, ठीक है, आप कुछ इस तरह से लगा लीजिए onclick. फिर इसके बाद आप एनोनिमस फंक्शन जो भी आप डिफाइन करना चाहते हो उस फंक्शन को आप यहाँ पे कुछ इस तरह से डिफाइन कर लेते हो। तो आपको समझ में आया कि किस तरह से आप ये डॉम के माध्यम से, मींस डॉम ऑब्जेक्ट प्रॉपर्टी के माध्यम से किस तरह से आप अपने इस event handler को इसके अंदर इम्प्लीमेंट कर पाते हो, ठीक है। तो आई थिंक आपको ये समझ में आ गया होगा। अब यहाँ पे देखिए थर्ड पॉइंट लिखा है यूजिंग स्पेशल मेथड, मतलब हम कुछ स्पेशल मेथड्स के तौर पे भी अपने event handlers को यूज़ कर सकते हैं। अब वो स्पेशल मेथड्स कौन-कौन से हैं जरा उसको समझिए। यहाँ पे जो है नीचे आइए और यहाँ देखो लिखा है ना यूजिंग स्पेशल मेथड्स, ठीक है। यहाँ पे देखो दो मेथड्स लिखे हुए हैं जिसका नाम है ऐड इवेंट लिसनर और दूसरे का नाम है रिमूव इवेंट लिसनर, ठीक है। तो सबसे पहले जानते हैं addEventListener को। इसके अंदर जरा देखिए यहाँ पे थ्री पैरामीटर्स होते हैं। पहला होता है इवेंट, ठीक है, दूसरा फंक्शन और तीसरा फेज, ठीक है। फेज ऑप्शनल होता है, इसको आप बाद में ही सीखेंगे, ठीक है। तो अभी आप ध्यान दो किस पे, इवेंट पे और फंक्शन पे, ठीक है। मैं चाहता हूँ किसी भी बटन पे या फिर किसी भी एलिमेंट पे कुछ इवेंट लगाना, तो उसके लिए आप यूज़ कर सकते हो addEventListener का। और इसके अंदर जो पहला पैरामीटर है इसके अंदर आप इवेंट का नाम पास कर सकते हो, ठीक है। और इसके अंदर आप जो भी नाम पास करोगे वो विदाउट ऑन के साथ होना चाहिए। मतलब जैसे आप यहाँ पे देखो ऊपर लिखा है onclick, यहाँ देखो लिखा है ना onclick, तो आपको यहाँ पे ऑन प्रीफिक्स का यूज़ नहीं करना है, ठीक है। यहाँ पे सिर्फ आपको क्या लिखना होगा, click लिखना होगा। अगर आपको यूज़ करना है ऑन चेंज तो आपको यहाँ पे सिर्फ चेंज लिखना होगा, ऑन प्रीफिक्स का आपको यूज़ नहीं करना है इसके अंदर, ठीक है। यहाँ पे आप इवेंट लिख दो और उस इवेंट को जैसे ट्रिगर हो तो क्या होना चाहिए उसके लिए आप यहाँ पे फंक्शन डिफाइन कर दो। तो कुछ इस तरह से आपको अपने event handler का यूज़ करना है स्पेशल मेथड्स के माध्यम से। अब ये कैसे होगा, चलिए ज़रा उसको सीखते हैं। तो आ जाइए यहाँ पे कोड में। यहाँ पे देखो मैंने किस तरह से इसमें अप्लाई किया है अपने event handler को डॉम ऑब्जेक्ट प्रॉपर्टी के माध्यम से, ठीक है। लेकिन अभी मैं क्या करूँगा, इसके अंदर अपने जो स्पेशल मेथड्स हैं उनको यूज़ करके आपको दिखाऊंगा, ठीक है। तो मैं इसको अभी फ़िलहाल यहाँ से रिमूव कर देता हूँ। और यहाँ पे देखो पहले तो हमने क्या करना है, इस बटन को यहाँ पे स्टोर करके इसी तरह से रखना है, ठीक है। फिर उसके बाद आप यहाँ पे इस तरह से लगाओ, यहाँ पे आप बटन को सिलेक्ट कर लो और यहाँ पे लिखो ऐड event listener method को, ठीक है। तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ ऐड event listener. अब हमें यहाँ पे क्या करना है, पैरेंथेसिस ओपन करना है और इसके अंदर दो पैरामीटर को पास करना है। पहला पैरामीटर में क्या आएगा, आपके माउस के इवेंट का नाम या फिर कीबोर्ड के इवेंट का नाम, ठीक है। तो मैं यहाँ पे अभी फ़िलहाल click डिफाइन कर देता हूँ और यहाँ पे आपको onclick डिफाइन नहीं करना है, ऑन हटाना है, अभी मैंने आपको पहले ही बताया है। तो आप यहाँ पर सिर्फ click इवेंट को इस तरह से राइट कर दोगे, ठीक है। उसके बाद आपका जो फंक्शन चलना चाहिए उसे आप कॉमा दे करके इस तरह से यहाँ पे इस तरह से एनोनिमस फंक्शन को इस तरह से यहाँ पे बनाओगे, ठीक है। अब जैसे मैं यहाँ पे लिख देता हूँ विंडो डॉट अलर्ट, ठीक है, और यहाँ लिख देता हूँ हेलो एस टी पी, ठीक है, कुछ इस तरह से। अभी अगर मैं इसे सेव करके रन करता हूँ तो देखते हैं इस बटन पे जब हम click करते हैं तो क्या ये फंक्शन हमारा काम करता है या नहीं। सो देखिए मैंने इसे ब्राउज़र में रीलोड करा लिया। अब मैं इस पर click करता हूँ। सो देखो मैंने इस पर click किया और यहाँ पे देखो जो मेरा इवेंट था उसने सही तरीके से यहाँ पे अपना रिज़ल्ट परफॉर्म कर दिया। देखो लिखा आ गया hello S T P. Okay, so I think उम्मीद करता हूँ कि आपको ये सही से समझ में आ गया होगा ऐड event listener किस तरह से आप इसका यूज़ करके भी अपने event handler को इसमें यूज़ कर सकते हो, ठीक है। अब ज़रा समझिए, यहाँ पे आप कंफ्यूज इसलिए हो रहे होगे कि देखो आप यहाँ पे देखो, यहाँ पे नोट्स में आ जाओ पहले, और यहाँ पे देखो जो तीनों आपके event handlers हैं, यहाँ पे तीनों के तीनों जो इवेंट को इम्प्लीमेंट करने के मेथड्स हैं वो क्या है, सेम टू सेम ही है एक तरीके से। इन तीनों से जो रिज़ल्ट मिलता है वो एकदम सेम मिलता है। तो आप इसलिए कंफ्यूज हो रहे होगे कि हमें कौन सा मेथड यूज़ करना चाहिए, क्या हमें एट्रीब्यूट वाला मेथड यूज़ करना चाहिए या फिर डॉम ऑब्जेक्ट प्रॉपर्टी वाला मेथड यूज़ करना चाहिए, या फिर जो आपने इस हमने जो अभी स्पेशल मेथड सीखा है उसका यूज़ करना चाहिए। तो मैं आपको बता दूं, तो आप क्या करो, सबसे ज़्यादा अगर आपको यूज़ करना है तो आप डॉम ऑब्जेक्ट प्रॉपर्टी वाले मेथड को यूज़ करो, ठीक है। अगर आप इस मेथड को यूज़ करते हो तो क्या होगा, आपको कई सारी फंक्शनैलिटी बनाने में आसानी होगी, ठीक है। और अगर आप एट्रीब्यूट का भी करना चाहें तो आप एट्रीब्यूट का भी यूज़ कर सकते हैं। लेकिन जो ये मैंने अभी आपको सिखाया addEventListener, ठीक है। तो इसको आप कहाँ यूज़ करोगे? इसको आप सिक्योरिटी के प्लेसेस पे यूज़ कर सकते हो। जैसे कि आप यहाँ पे कोड में देखो, यहाँ पे क्या हो रहा है, आपका जो इवेंट है वो अलग हो जा रहा है और फंक्शन है जो अलग हो जा रहा है। तो यहाँ पे अगर आप addEventListener का यूज़ करते हो तो यहाँ पे जो आपकी स्क्रिप्ट होती है वो बहुत ही ज़्यादा सिक्योर हो जाती है, ठीक है। अगर आप किसी बैंकिंग लाइन का सॉफ्टवेयर बना रहे हो जहाँ पे सिक्योरिटी की ज़्यादा ज़रूरत है तो वहाँ पे आप यूज़ कर सकते हो addEventListener method का, ठीक है। तो आप समझ गए कि कहाँ कहाँ पे आपको कौन सा इवेंट यूज़ करना है और कहाँ पे आपको कौन सा फंक्शन या मेथड यूज़ करना है, ठीक है। अभी ज़रा समझो, मैं अभी आपको कई बार और कई जगह पे मेथड बोलता हूँ किसी भी फंक्शन को, और कई जगह किसी भी मेथड या फिर प्रॉपर्टी इस तरह से मैं बोलता हूँ, मेथड बोलता हूँ, फंक्शन बोलता हूँ और प्रॉपर्टी बोलता हूँ। तो जो भी मैं ये तीनों बोलता हूँ, मेथड, फंक्शन, प्रॉपर्टी, तो ये तीनों आप समझो कि इन तीनों का मतलब एक ही है, ठीक है। तो चाहे हम इस addEventListener को आप मेथड बोलो या फिर आप इस addEventListener को प्रॉपर्टी बोलो या फंक्शन बोलो, बात एक ही होती है। तो इसको लेके आप कंफ्यूज मत होना कि addEventListener function है या मेथड है या प्रॉपर्टी है, ठीक है। और समझ गए आप किस तरह से मैंने अभी आपको जो बताया है addEventListener क्या है, मेथड बोल लो, फंक्शन बोल लो, चाहे प्रॉपर्टी बोल लो, तीनों एक ही चीज़ है, ठीक है। सो, अभी तो आपने ये सीख लिया कि addEventListener का कैसे यूज़ किया जाता है, ठीक है। अब जो है देखो यहाँ पे एक और प्रॉपर्टी है, ये रही, ठीक है। एक और है रिमूव इवेंट लिसनर, ठीक है। रिमूव इवेंट लिसनर का आप यूज़ तभी कर सकते हो जब आपने ऑलरेडी उसी मतलब एलिमेंट में पहले से किसी एलिमेंट में आपने addEventListener लगा के रखा हो, ठीक है। तो मैं क्या करूँगा, जिस बटन में मैंने addEventListener लगाया है इसके अंदर से मैं इस रिमूव इवेंट लिसनर को लगा करके इस ऐड वाले addEventListener को रिमूव करेंगे, ठीक है। तो आप क्या समझे, एक बार फिर से समझिए हम क्या करेंगे और इसे कहाँ यूज़ किया जाता है। रिमूव इवेंट लिसनर का यूज़ हम तब करते हैं जब हमें ऑलरेडी एडेड इवेंट लिसनर को रिमूव करना होता है, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे देखो, हमने इस बटन के अंदर ऑलरेडी ऐड कर रखा है इवेंट लिसनर को। अब हम चाहते हैं इस बटन के अंदर से इस addEventListener को रिमूव करें, तो कैसे होगा, ठीक है। लेकिन इसको सीखने से पहले आप कुछ चीज़ें और सीख लीजिए, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे देखो, मैंने फंक्शन को क्या किया है, यहाँ पे पूरा बना दिया है। देखो यहीं से मैंने फंक्शन शुरू किया और यहाँ तक मैंने फंक्शन को बना लिया है यहाँ तक, ठीक है। मैं क्या करता हूँ, अभी इस फंक्शन को हटा देता हूँ, ठीक है। मैंने देखो फंक्शन को यहाँ से रिमूव कर दिया। आप क्या करो, आप फंक्शन को यहाँ पे बना लो। तो देखो मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, एक यहाँ बाहर फंक्शन बना लेता हूँ किसी भी नाम से, जैसे मैंने डेमो के नाम से फंक्शन बना लिया, ठीक है। और आप यहाँ पे डिफाइन कर दो विंडो डॉट अलर्ट, ठीक है। और आप यहाँ पे राइट कर दो हेलो वेब या फिर हेलो एच टी पी।
कुछ इस तरह से, ठीक है। तो आपको क्या करना है, आप फंक्शन की जो डेफिनेशन करो वो कुछ इस तरह से आप अलग कर लो। उसके बाद आप क्या कर सकते हो, आप यहाँ पे जो डेफिनेशन करोगे फंक्शन की उसके अंदर आप फंक्शन का नाम दोगे। क्यों नाम दे रहे हैं? क्योंकि हम इस फंक्शन को कॉल करवाना चाहते हैं, ठीक है। तो आप फंक्शन का जो डेफिनेशन है वो इस साइड कर लो, कहीं भी कर लो, और फिर उसके बाद आप इसके अंदर इस फंक्शन को कुछ इस तरह से कॉल करवा लो, ठीक है। बट आपको एक बात याद रखनी है, जब आप इस फंक्शन को आपने ऐड इवेंट लिसनर के अंदर कॉल करवाओगे तो उसके अंदर आप सिर्फ फंक्शन का आप नाम लिखोगे, इस तरह से पैरेंथेसिस को ओपन नहीं करोगे, ठीक है। तो बस आपको इतना ही करना है। अब आप जो इसे सेव करके एक बार टेस्ट करो क्या ये वर्क करता है या नहीं, ठीक है। सो देखो मैं इसे रिलोड कर लेता हूँ एक बार और फिर मैं इस पर click करता हूँ तो यहाँ पे देखो जो आपका हेलो एच टी पी है और अलर्ट है ये सक्सेसफुली वर्क कर रहा है, ठीक है। तो चलिए अब सीखते हैं रिमूव इवेंट लिसनर का यूज़, ठीक है। सो मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, एक और एनोनिमस फंक्शन बना लेता हूँ। एनोनिमस नहीं, यहाँ पे नाम दे के फंक्शन बनाएंगे। सो मैं यहाँ पे टेस्ट के नाम से एक फंक्शन बनाता हूँ, ठीक है। और इस फंक्शन में मैं क्या करूँगा, बटन के सेलेक्ट करूँगा और इसके अंदर यूज़ करूँगा रिमूव इवेंट लिसनर का, ठीक है। मैंने यहाँ पे राइट कर दिया रिमूव इवेंट लिसनर, ठीक है। तो देखो मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, इस फंक्शन के अंदर, इस फंक्शन के अंदर मैं इस बटन के अंदर से इस ऑलरेडी जो एडेड है इवेंट लिसनर इसको रिमूव करने का यहाँ पे काम कर रहा हूँ, ठीक है। अब ये कैसे रिमूव होगा, जो वो देखो ये यहाँ पे देखो click वाला हमने मेथड लगा रखा है ना, click वाली जो माउस इवेंट है उसे लगा रखा है। तो यहाँ पे भी आप डिफाइन कर दो जो click वाला मेथड है या फिर इवेंट है, हम इसको रिमूव करना चाहते हैं और किस फंक्शन को एग्जीक्यूट करवाने से रोकना चाहते हैं, इस डेमो वाले को। तो मैंने यहाँ पे इसका भी नाम कुछ इस तरह से यहाँ पे राइट कर दिया है। बस आपको इतना ही करना है। अब आपको क्या करना है, इस फंक्शन को कॉल करना है, ठीक है। तो मैं क्या करता हूँ, अपने इंडेक्स डॉट एच टी एम एल के अंदर एक और बटन को क्रिएट कर लेता हूँ, ठीक है। तो देखो मैंने यहाँ पे इसी बटन को कॉपी पेस्ट कर दिया और यहाँ पे click की जगह लिख लेता हूँ रिमूव, और यहाँ पे मैं एट्रीब्यूट के माध्यम से अपने फंक्शन को कॉल कर लेता हूँ। तो मैंने यहाँ पे लगाया onclick और इसमें मैंने शायद टेस्ट के नाम से फंक्शन को बनाया था, ठीक है। एक बार चेक कर लेते हैं। सो देखो हाँ, टेस्ट के नाम से फंक्शन था। बस आप इसे सेव कर लो, इसे भी सेव कर लो, ठीक है। अब आप इसे रन करके देखो किस तरह से वर्क करता है। तो देखो यहाँ पे जब मैं click कर रहा हूँ तो देखो ये वर्क कर रहा है मेरा ऐड इवेंट लिसनर। देखो वापस से click किया, वर्क कर रहा है, ठीक है। लेकिन जैसे ही मैं इस रिमूव पे click करूँगा तो इसके अंदर से ऐड इवेंट लिसनर रिमूव हो जाएगा। तो देखो मैंने इस पर click किया, अब देखो मैं इस पर click करता हूँ तो देखो ओके अभी भी यहाँ पे आ रहा है। देखते हैं कुछ प्रॉब्लम होगी, इस वजह से ये प्रॉब्लम कर रहा है।
स्टूडेंट्स, जो यहाँ पे देखो जो हमारा फंक्शन था टेस्ट, इसलिए काम नहीं कर रहा था क्योंकि देखिए यहाँ पे जो लिसनर हमने लिखा है इसकी स्पेलिंग में हमने मिस्टेक कर दी थी, तो यहाँ पे T E N E R आना चाहिए था, ठीक है। कुछ इस तरह से देखो इसका कलर भी चेंज हो गया, ठीक है। इसे अब सेव कर लेते हैं। अब इसे रन करके चेक करते हैं कि वर्क करता है सही से या नहीं। देखो मैंने इस पर click किया, एक बार देखो वापस से click करता हूँ, हमारा ऐड इवेंट लिसनर इसमें वर्क कर रहा है। और जैसे ही अब हम इस रिमूव पे click करेंगे तो इसमें का ऐड इवेंट लिसनर काम करना बंद कर देगा। अब मैं इस पर click करता हूँ, देखिए तो देखो मैंने इस पर click किया तो देखो ये वर्क नहीं कर रहा है। तो I think आपने समझ लिया कि किस तरह से आपको ऐड इवेंट लिसनर का यूज़ करना है और किस तरह से आपको रिमूव इवेंट लिसनर का यूज़ करना है, ठीक है। अगर इस वीडियो में कोई भी ऐसी बात जो आपको समझ में ना आई हो तो आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। नहीं तो आप इसे क्या करिए, इस वीडियो को दो से तीन बार देखिए, आपको ये सारी चीज़ें सही से समझ में आने लग जाएंगी। सो, इसके आगे की एजुकेशन को हम इसके नेक्स्ट पार्ट में कंटेन करेंगे। So thanks for watching our video, have a nice day.